अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. एक newrecipe के साथ मैं आप सबको welcome कहती हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी chilli potato dry बनाने की बहुत ही आसान और बहुत ही परफेक्ट रेसिपी। बिल्कुल हम इसको Restaurant style बनाएंगे, इंतहाई क्रिस्पी बनते हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी हैं। आपने बस वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना, एंड तक रेसिपी को फॉलो कीजिएगा, सारी टिप्स एंड ट्रिक्स को। तो यहाँ पर मैंने चार अदद मीडियम साइज़ के आलू कट कर लिए हैं। जिस तरह से फ्राइज़ की कटिंग की जाती है सेम उसी तरह से अच्छी तरह से इनको धो लिया है। पानी गर्म करने के लिए रखा हुआ है। जैसे ही पानी गर्म होगा तो इसमें हमने ये फ्राइज़ ऐड कर देने हैं। इनको हमने फुल कुक नहीं करना, हाफ कुक करेंगे। इस टाइम पर ज़्यादा ओवर कुक नहीं करेंगे इसे। अगर हमने ज़्यादा ओवर कुक कर लिया इसी टाइम पर ही तो जब हम इनको फ्राई करेंगे तो ये टूट जाएंगे। तो बस आपने एक ही इसको बॉयल देना है। जैसे ही इसको बॉयल आना स्टार्ट होगा तो बस हम इनको निकाल लेंगे। तो जैसे ही इसको एक बॉयल आया है तो इसको मैं निकाल लूँगी। पानी में नमक वगैरह आपने कुछ भी ऐड नहीं करना, सिंपली इसको बॉयल कीजिएगा। तो यहाँ पर इसको निकाल कर एक बाउल में रख लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। यहाँ पर देखिए अभी इसमें स्टीम मौजूद है तो इसके ऊपर मैं ऐड कर दूँगी कॉर्नफ्लोर। ये लिया है मैंने तकरीबन थ्री टेबलस्पून के बराबर और इसमें ऐड किया है मैदा। मैदा लिया है दो टेबलस्पून के बराबर। इसमें ऐड कर देंगे अदरक पाउडर वन टीस्पून के बराबर। नमक ऐड कर देंगे हस्बे ज़रूरत। नमक इस टाइम पर कम ही ऐड कीजिएगा। इसके साथ इसमें ऐड कर देंगे काली मिर्च का पाउडर एक टीस्पून के बराबर। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। तो इस पे जितने भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स ऐड करने हैं वो थोड़े से गर्म आलू होंगे तभी आप ऐड कर लीजिएगा। इससे क्या होगा कि ये सारा जो इसका मॉइस्चर होगा आलूओं का वो सोक कर लेंगे। तो अच्छे से मैंने इसको मिक्स करके रख दिया है और यहाँ पर एक हमने लिक्विड रेडी करना है। उसके लिए एक बाउल ले लेंगे, उसमें ऐड कर देंगे तकरीबन टू टेबलस्पून के बराबर सोया सॉस। इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे तकरीबन एक टेबलस्पून के बराबर चिली सॉस। सारे इंग्रेडिएंट्स की रेशो आप देख सकते हैं, अपने मुताबिक भी आप ऐड कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे केचप। केचप के लिए है मैंने तकरीबन चार टेबलस्पून। तो यहाँ पर मैंने सिंपल वाली केचप यूज़ की है। अगर आपके पास गार्लिक वाली मौजूद है तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं। इसके साथ इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून के बराबर पिसी हुई लाल मिर्च। साथ इसमें नमक ऐड कर देंगे। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च मौजूद है तो वो ऐड कर लीजिएगा, उससे बहुत ही अच्छा सा कलर आता है। यहाँ पर हाफ टी स्पून के बराबर अदरक पाउडर ऐड किया है और इसमें आधा कप के बराबर पानी ऐड किया है मैंने। इसको थोड़ा सा मिक्स करते हैं और साथ ही इसमें एक टेबलस्पून के बराबर ऐड कर दूंगी मैं कॉर्नफ्लोर। तो अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे, कोई भी लम्स वगैरह नहीं रहने चाहिए। ये सिंपल से इंग्रेडिएंट्स थे जिससे ये चिली ड्राई बहुत ही टेस्टी बनेगा। इसको साइड पर करते हैं और एक अब हमने लिक्विड रेडी करना है। उसके लिए बाउल में ऐड कर देंगे तकरीबन आधा कप के बराबर मैदा, साथ इसमें one fourth of cup add कर देंगे कॉर्नफ्लोर। ये दोनों चीज़ें ही ऐड करेंगे।
और देखिएगा किस तरह से मैं इसके क्रम्स रेडी करूँगी। नमक ऐड कर देंगे, साथ इसमें लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर देंगे। पानी ऐड करेंगे और पानी भी इसमें ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड कीजिएगा। तो यहाँ पर ये घोल रेडी कर लेना है हमने और जो हमने बना कर रखे हैं फ्राइज़ जिसके ऊपर ड्राई हमने मैदा और कॉर्नफ्लावर लगाया था, वो इसमें डिप करना है और फ्राई करने हैं। इसी से बहुत ही क्रिस्पी से ये फ्राइज़ बनेंगे और चिली ड्राई भी एंड तक जब आप इसका लास्ट बाइट भी ले लेंगे तब तक ये बहुत क्रिस्पी रहेंगे। इसमें तकरीबन एक कप के बराबर मैंने पानी ऐड किया, बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है, कोई भी लम्स वगैरह नहीं रहने चाहिए। तो ये मिक्सचर बिल्कुल रेडी हो चुका है और अब हमने स्टार्ट करने हैं फ्राइज़ बनाना। तो यहाँ पर जो मैंने बना कर रखे थे फ्राइज़, वो आप देख सकते हैं कि जितना भी मॉइस्चर था वो बहुत अच्छे से सोक कर लिया है उन्होंने आलूओं का। अब जो हमने लिक्विड बना कर रखा है उसमें डिप करते जाएंगे और एक एक आलू को इस तरह से हमने ऐड करना है। अगर आप एक साथ ही सारे ऐड कर देंगे तो ये आपस में चिपक जाएंगे और बाद में खुलना मुश्किल हो जाएगा। तो इस तरह से एक एक करके डालते ही जाएंगे। जो ऑथेंटिक रेसिपी होती है चिली ड्राई की, उसमें इसको दो दफ़ा फ्राई किया जाता है। यानी कि जो फ्राइज़ हैं पहले एक दफ़ा बना कर रख लिए जाते हैं, दोबारा से फ्राई किए जाते हैं। लेकिन जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये इंतहाई क्रिस्पी बनेंगे फ्राइज़ और आपको एक दफ़ा ही फ्राई करना पड़ेगा। तो इनको बहुत अच्छे से मैंने कुक करना स्टार्ट कर दिया है, हाई फ्लेम रखी हुई है ताकि क्रम्स भी अच्छे से बने और बहुत ही क्रिस्पी से ये बने। तो इस रेसिपी को बनाना इंतहाई आसान है, लेकिन इसमें थोड़े से स्टेप्स हैं जिनको फॉलो करके आप बिल्कुल Restaurant स्टाइल ये रेसिपी बना सकते हैं। तो इनको टर्न कर लिया है मैंने और दोनों साइड बहुत अच्छे से परफेक्टली हमने कुक करनी है, इंतहाई क्रिस्पी इनको बनाना है। तो जैसे जैसे आप इसको फ्राई करते जाएंगे ये खुलना स्टार्ट हो जाएंगे और बिल्कुल अलग हो जाएंगे। अगर आपको लगे कि कोई आलू इस तरह से मौजूद है इसमें जो अलग नहीं है, तो आप उसको किसी भी स्पून की मदद से या चिमटे की मदद से अलग कर लीजिएगा। तो बस ये हमारे फ्राइज़ रेडी हो चुके हैं, इनको निकालते हैं हम और इनको अब हमने दोबारा फ्राई नहीं करना। और इसी प्रोसेस से मैं दूसरे आलू जो पड़े हुए हैं उनको भी फ्राई कर लूँगी। सारे ही एक साथ फ्राई कर लेंगे, उसके बाद हम चिली ड्राई बनाना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर सारे ही चिप्स मैंने फ्राई कर लिए हैं। दोबारा से पैन रख लेंगे वही वाला और उसमें मैंने ऐड कर लिया है तकरीबन थ्री टेबलस्पून के बराबर ऑयल और यहाँ पर शिमला मिर्च ऐड कर देंगे और प्याज ऐड कर देंगे। एक अदद शिमला मिर्च ली थी मैंने और आप देख सकते हैं उसकी कटिंग किस तरह से की हुई है और एक ही मैंने मीडियम साइज़ की प्याज ली थी। तो इस टाइम पर हमने इसको हल्का सा रोस्ट कर लेना है। इसमें जो क्रंचीनेस है वो कायम रहनी चाहिए, आपने बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको कुक नहीं करना। तो तकरीबन तीन मिनट इसको मैंने कुक किया। तो यहाँ पर इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पर कुक कीजिएगा ताकि इसका कलर भी ख़राब ना हो। यहाँ पर जो लिक्विड हमने बना कर रखा था वो इस टाइम पर हमने ऐड कर देना है।
अगर आपको थोड़ा सा नमक, मिर्च, मसाला कुछ भी ऐड करना है तो इस टाइम पर ऐड कर लीजिएगा। अब इसको कुक कर लेते हैं। तो ये बहुत ही मज़ेदार सी ग्रेवी रेडी हो जाएगी और बहुत ही टेस्टी बनती है ये, एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस टाइम पर अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है, वीडियो अच्छी लग रही है तो काइंडली मेरे चैनल Multani Tarkaa को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए पकना स्टार्ट हो चुकी है और साथ ही हमने इसमें तिल ऐड कर देने हैं। तकरीबन एक टेबलस्पून के बराबर मैंने तिल ऐड किए हैं वाइट वाले। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के साथ ही देखिए थोड़ी सी थिक हो चुकी है। हमने इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड किया था, उसकी वजह से इसमें थिकनेस आई है और जो ऑयल ऐड किया था उससे बहुत ही अच्छी सी शाइनेस आई थी। तो देखिए हमारे फ्राइज़ किस कदर ये क्रिस्पी हैं। अब हमने इसमें ऐड कर देने हैं सारे फ्राइज़। तो इस टाइम पर भी आपने फ्लेम को हाई ही रखना है क्योंकि हमने इसको ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना। तो सारे ही फ्राइज़ ऐड करेंगे, अच्छी तरह से इस टाइम पर मिक्सिंग कर लेंगे और तकरीबन एक से डेढ़ मिनट ही हमने इसको कुक करना है क्योंकि सारे इंग्रेडिएंट्स बहुत अच्छे से पके हुए हैं, बस हमने मिक्सिंग बहुत अच्छे से कर लेनी है। तो मैंने भी यहाँ पर फ्लेम जो है बिल्कुल ऑफ़ कर दी है और मिक्सिंग कर रही हूँ मैं और बहुत अच्छे से गरम गरम इसको सर्व किया जाता है और ज़्यादातर इसको बॉयल्ड राइस के साथ भी सर्व किया जाता है। तो आप पर डिपेंड करता है, सिंपली इसको इस तरह से भी खा सकते हैं, चावलों के साथ सर्व कर सकते हैं, आप पर डिपेंड करता है। तो माशाल्लाह से हमारा चिली ड्राई बिल्कुल रेडी हो चुका है, पोटैटो चिली ड्राई। तो आप भी ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी बहुत अच्छी लगेगी। ऊपर से मैंने थोड़े से और तिल ऐड कर दिए और देखिए किस कदर ये क्रिस्पी बने हैं। ट्राई करके फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसी तरह से Multani Tarkaa पे बहुत सी रेसिपीज़ मौजूद हैं, तो विज़िट कीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।